CIET NCERT presents.
Trilingual Dictionary of Geography for Schools. भूगोल विद्यालयों के लिए त्रिभाषी शब्दकोश।
जुग़राफ़िया की लुग़त स्कूलों के लिए सहल आसानी।
Index letter N. National Highways,
Page 83,
National Park,
page 83,
Natural gas,
page 83,
Natural growth rate of population,
page 83,
Natural hazard,
page 83,
Natural resources,
page 83,
Natural vegetation,
page 83,
Neap tide,
page 84,
Net migration,
page 84, page 84,
Nife, Nimbostratus clouds,
page 84,
Nomadic herding,
page 84,
Nomadism,
page 84,
Non-ferrous minerals,
page 85,
Non-metallic minerals,
page 85,
Non-renewable resources,
page 85,
North Atlantic drift,
page 85,
Nuclear power.
page 85.
Now, let's move to the Dictionary of Geography, N. Page 83. N. National Highways. Wide motorable roads connecting distant parts of India, which are built and maintained by the funds provided by central government of India. These are denoted by numbers, example, NH1 from Amritsar to Delhi and NH2 from Delhi to Kolkata. राष्ट्रीय महामार्ग भारत के दूरस्थ स्थानों को जोड़ने वाली चौड़ी मोटर चलाने योग्य सड़कें, जिनका निर्माण एवं रखरखाव भारत की केंद्रीय सरकार द्वारा दी गई निधि से किया जाता है। यह अंकों द्वारा निर्दिष्ट की जाती है। उदाहरणतया NH1 Amritsar से दिल्ली एवं NH2 Delhi से कोलकाता।
कौमी शाहराहें हिंदुस्तान के दूर दराज इलाकों को मिलाने वाली चौड़ी सड़कें जिन पर मोटर गाड़ियां चलती हैं। इनकी तामीर और देखभाल हिंदुस्तान की मरकज़ी हुकूमत के ज़रिए फराहम करदा रकूम से की जाती है। इन्हें अदद से ज़ाहिर किया जाता है, जैसे अमृतसर से दिल्ली तक कौमी शाहरा एन एच वन और दिल्ली से कोलकाता तक कौमी शाहरा एन एच टू।
National Park. An area of great natural beauty and interest designated to protect the flora and fauna of one or more ecosystems for the present and the future generations. It is done under some form of legislative or regulatory control. National Park एक अत्यधिक प्राकृतिक सौंदर्य एवं रुचि का क्षेत्र जो वर्तमान एवं भविष्य की पीढ़ियों के लिए एक या एक से अधिक पारितंत्रों के वनस्पति जात एवं प्राणी जात के संरक्षण हेतु निर्दिष्ट किया जाता है। यह किसी प्रकार के विधायी अथवा नियामक अधिकार के अंतर्गत किया जाता है।
कौमी पार्क कुदरती खूबसूरती और दिलकशी का एक बड़ा इलाका जिसे मौजूदा और आइंदा नस्लों के लिए एक या कई माहौलियाती निज़ाम के नबातात और हैवानात को महफूज रखने के लिए तश्कील दिया जाता है। ये काम किसी कानूनी या इंज़िबाती इख्तियार के तहत किया जाता है।
Natural gas, an important non-renewable energy source consisting of about 85% methane and 10% ethane gases. These are free hydrocarbons in a gaseous state, usually associated with crude mineral oil and found in the Earth's crust in a natural state. प्राकृतिक गैस एक महत्वपूर्ण अनवीकरण योग्य ऊर्जा स्रोत जिसमें 85% मीथेन एवं 10% ईथेन गैसें हैं। ये गैसीय अवस्था में मुक्त हाइड्रोकार्बन है जो सामान्यतया अपरिष्कृत खनिज तेल से संबंधित है एवं भूपर्पटी पर प्राकृतिक अवस्था में मिलती है।
कुदरती गैस तवानाई का एक अहम नाकाबिले तजदीद वसीला जिसमें तकरीबन पिचासी फीसद मीथेन गैस और दस फीसद ईथेन गैस होती है। ये गैस की हालत में आज़ाद हाइड्रोकार्बन है जो आमतौर पर मादनी तेल के साथ होते हैं और कशरे ज़मीन में कुदरती हालत में पाए जाते हैं।
Natural growth rate of population. The difference between the birth rate and the death rate of population of a country expressed in percentage. When the birth rate is higher than the death rate, it is considered positive growth. प्राकृतिक जनसंख्या वृद्धि दर एक देश की जनसंख्या के जन्म दर एवं मृत्यु दर का अंतर जिसे प्रतिशत में अभिव्यक्त किया जाता है। जब जन्म दर मृत्यु दर से अधिक होती है तो धनात्मक वृद्धि मानी जाती है।
आबादी की कुदरती शरह नमू। किसी मुल्क की आबादी की शरह पैदाइश और शरह अमवात के दरमियान फ़र्क जिसे फ़ीसद में ज़ाहिर किया जाता है। जब शरह पैदाइश शरह अमवात से ज़्यादा होती है तो उसे मुस्बत नमू कहा जाता है।
Natural hazard. A natural phenomenon or event. Example, volcanic eruption, cyclone, earthquake and flood, perceived as threat to life and property. प्राकृतिक संकट एक प्राकृतिक घटना अथवा परिघटना जिसे जीवन एवं संपत्ति के खतरे के रूप में अनुभव किया जाता है। उदाहरण के लिए ज्वालामुखी, उद्भेदन, चक्रवात, भूकंप एवं बाढ़।
कुदरती ख़तरा। एक कुदरती मजहर या हादसा, जैसे आतिश फिशा का फटना, साइक्लोन, ज़लज़ला और सैलाब, जिन्हें ज़िंदगी और अमलाक के लिए ख़तरा समझा जाता है।
Natural resources. Resources that exist in a natural state and are useful to people to satisfy human needs based on the level of human knowledge and technology. Example, solar energy, wind, water, soil, minerals, plants and animals. प्राकृतिक संसाधन संसाधन जो प्राकृतिक अवस्था में विद्यमान होते हैं एवं लोगों के लिए लाभदायक होते हैं। मानव ज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के स्तर पर आधारित मानव की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए इनका उपयोग होता है। उदाहरण जैसे सौर ऊर्जा, पवन, जल, मृदा, खनिज, पौधे एवं प्राणी।
कुदरती वसाइल। वो वसाइल जो कुदरती हालत में मौजूद हैं और इंसानी इल्म तकनीक की बुनियाद पर इंसानी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए मुफीद हैं, जैसे शमसी तवानाई, हवा, पानी, मिट्टी, मादनियात, पेड़ पौधे और जानवर।
Natural vegetation. A vegetation cover that has grown naturally without human interference for a long time. प्राकृतिक वनस्पति एक वनस्पति आवरण जो लंबी अवधि तक मानव के हस्तक्षेप के बिना प्राकृतिक रूप से समृद्ध हुआ है। पेज 84.
कुदरती नबातात, एक नबाती ग़िलाफ़ जो अरसाए दराज से इंसानी मदाखलत के बगैर कुदरती तौर पर उगा हुआ हो।
Neap tide. A tide occurring every 14-15 days, which coincides with the first and third quarter of the moon. This tide has a small tidal range because the gravitational forces of the moon and the sun are perpendicular to each other. Hence, high tides are somewhat lower and low tides are higher than the average. See also tides. लघु ज्वार भाटा एक ज्वार भाटा जो प्रत्येक 14-15 दिनों में घटित होता है, जो चंद्रमा के प्रथम एवं तृतीय चतुर्थांश क्वार्टर के ही समय पर होता है। इस ज्वार भाटे का लघु ज्वार परिसर होता है, क्योंकि चंद्रमा एवं सूर्य की गुरुत्वाकर्षण शक्तियाँ एक दूसरे के समकोण होती हैं। अतः उच्च ज्वार भाटे किंचित निम्न होते हैं एवं लघु ज्वार भाटे औसत से ऊँचे होते हैं। देखें ज्वार भाटा।
मद्द असगर। मद्दो जज़र जौहर चौदह से पंद्रह दिनों पर होता है और चाँद की पहली और तीसरी चौथाई से मुताबिकत रखता है। इस मद्दो जज़र की ऊंचाई कम होती है क्योंकि चाँद और सूरज की कुव्वत कशिश एक दूसरे के उमूद ज़ाविया कायमा पर होती है। इसलिए ऊँचे मद्दो जज़र औसत से कुछ कम बुलंद और निचले मद्दो जज़र औसत से कुछ ज़्यादा बुलंद होते हैं। मज़ीद देखें मद्दो जज़र।
Net migration, also called a positive migration balance. It occurs when the number of people arriving in a country exceeds the number of people leaving or departing. निवल प्रवास, इसे धनात्मक प्रवास संतुलन भी कहते हैं। यह तब घटित होता है जब एक देश में आने वाले लोगों की संख्या उस देश से जाने वाले लोगों की संख्या से अधिक होती है।
हकीकी हिजरत, इसे हिजरत का मुस्बत तवाज़ुन भी कहते हैं। ये उस वक्त होती है जब किसी मुल्क में आने वालों की तादाद उस मुल्क से जाने वालों की तादाद से ज़्यादा हो।
Nife. Materials forming the core of the earth are nickel, Ni, and iron, Fe. Nife वह पदार्थ जो पृथ्वी का क्रोड बनाते हैं, जैसे निकल, Ni एवं लोहा, Fe।
नीफे, ये ज़मीनी कल्ब की तश्कील करने वाले मादे निकल एन आई और लोहा एफ ई हैं। Nimbostratus clouds.
Nimbostratus clouds, a type of dark grey cloud occurring in sheets at low altitudes, 900 to 3000 meter. It is associated with continuous precipitation in the form of rain or snow. See also clouds.
वर्षा स्तरी मेघ, एक प्रकार के गहरे धूसर मेघ जो निम्न ऊंचाइयों में 900 से 3000 मीटर परतों में पाए जाते हैं। यह वर्षा एवं हिम के रूप में निरंतर होने वाले वर्षण से संबंधित हैं। ऑप्शन वर्षण से संबंधित है। देखें मेघ।
बारानी चादरी बादल, चादर की शक्ल में कम ऊंचाई 900 से 3000 मीटर पर बनने वाले काले भूरे बादलों की एक किस्म। इसमें बारिश या बर्फ की शक्ल में लगातार बारंदगी होती है। मजीद देखें बादल।
Nomadic herding, a type of farming in which herdsmen move from one place to another with their animals along defined routes for fodder and water. This type of movement takes place in response to climatic constraints and terrain. Example, the Gaddis and the Gujjar Bakarwals of Western Himalayas. चलवासी पशुचारण, एक प्रकार की कृषि जिसमें चारे एवं जल के लिए पशुचारक अपने पशुओं के साथ एक स्थान से दूसरे स्थान पर निश्चित मार्गों में चलते हैं। इस प्रकार की गति जलवायु व्यवरोध एवं भूभाग की प्रतिक्रिया के रूप में होती है। उदाहरणतया पश्चिमी हिमालय के गद्दी, गुज्जर एवं बकरवाल।
खाना बदोश गल्लाबानी, काश्तकारी की वो किस्म जिसमें खाना बदोश लोग पानी और चारे की तलाश में अपने मवेशियों के साथ एक जगह से दूसरी जगह एक मुकर्ररा राह गुजर पर घूमते रहते हैं। इस किस्म की नकल मकानी ज़मीनी खदोखाल और आबो हवाई हालात पर मुनहसिर होती है। मिसाल के तौर पर मगरबी हिमालय के गद्दी और गुज्जर बकरवाल।
Nomadism, a way of life followed by some groups of people involving frequent movement in search of food and pastures for their animals. Example, Pardis of Central and Western India. चलवासिता, एक प्रकार का जीवन जो लोगों के कुछ समूहों द्वारा अनुगमन किया जाता है, जिसमें भोजन की खोज के लिए एवं पशुओं के चरागाहों के लिए प्रायः गतिशील रहते हैं। उदाहरण जैसे मध्य एवं पश्चिमी भारत के पारडिस। पेज 85।
खाना बदोशी, जिंदगी गुजारने का एक तरीका जिस पर लोगों के बाज़ गिरोह अमल करते हैं। इसमें ग़िज़ा और जानवरों के लिए चरागाहों की तलाश में लोग अक्सर घूमते रहते हैं, जैसे मरकजी और मगरबी हिंदुस्तान के पारदिस।
Non-ferrous minerals. Minerals which do not contain iron but may contain some other metals such as gold, silver, copper and bauxite etc. अलोह खनिज, खनिज जिनमें लोहा नहीं होता किंतु कुछ अन्य धातुएं जैसे सोना, चांदी, तांबा इत्यादि हो सकते हैं।
गैर आहनी मादनियात, वो मादनियात जिनमें लोहा नहीं होता लेकिन कुछ दूसरी धातें जैसे सोना, चांदी, तांबा और बॉक्साइट वगैरह होती हैं।
Non-metallic minerals. Minerals which do not contain metal. Example, uranium, thorium, coal etc. अधात्विक खनिज, खनिज जिनमें धातु नहीं होती। उदाहरण के लिए यूरेनियम, थोरियम, कोयला इत्यादि।
गैर धाती मादनियात, वो मादनियात जिनमें धात नहीं होती जैसे यूरेनियम, थोरियम, कोयला वगैरह।
Non-renewable resources. Resources having limited stock and hence may be exhausted once used. These may take thousands of years to be renewed or replenished. Example, minerals. अनवीकरणीय संसाधन, संसाधन जिनके सीमित स्टॉक हैं, अतएव एक बार प्रयोग करने पर वे समाप्त हो सकते हैं। इनके नवीकरण अथवा पुनः पूर्ति होने में हजारों वर्ष लगते हैं। उदाहरणतया खनिज।
नाकाबिले तजदीद वसाइल, ऐसे वसाइल जिनका ज़ख़ीरा महदूद है और जो एक बार इस्तेमाल करने के बाद ख़त्म हो सकते हैं। इनकी तजदीद या दोबारा बनने में हज़ारों साल लग सकते हैं, मसलन मादनियात।
North Atlantic Drift. An ocean current which is an extension of the Gulf Stream that flows northeastward across the Atlantic Ocean. See also ocean current. Uttar Atlantic अपवाह, एक महासागरीय धारा जो गल्फ स्ट्रीम का विस्तार है, जो अटलांटिक महासागर में उत्तर पूर्वी दिशा में बहती है। देखें महासागरीय धारा।
शुमाली अटलांटिक बहाव, एक समंदरी रौ जो गल्फ स्ट्रीम की तौसीई शक्ल है और बहर अटलांटिक में शुमाल मशरिक की तरफ बहती है। मज़ीद देखें बहरी लहर।
Nuclear power. Energy generated through the radioactive process of nuclear fission or fusion. Energy stored in the atoms of naturally occurring radioactive elements like uranium and thorium and is produced in specially designed nuclear reactors.
परमाणु शक्ति। ऊर्जा जो परमाणु विखंडन या संलयन की रेडियो सक्रिय प्रक्रिया द्वारा जनित होती है। ऊर्जा जो प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले रेडियोधर्मी अवयवों जैसे यूरेनियम एवं थोरियम के परमाणुओं में संग्रहीत होती है। यह विशेष रूप से बनाए गए परमाणु रिएक्टर में उत्पादित होती है।
न्यूक्लियाई तवानाई। न्यूक्लियाई फिशार निफूज के रेडियाई अमल से पैदाशुदा तवानाई। कुदरती तौर पर पाए जाने वाले रेडियाई अनासुर जैसे यूरेनियम और थोरियम के एटम में तवानाई का ज़ख़ीरा होता है और जिसे ख़ास तौर पर बनाए गए न्यूक्लियाई रिएक्टर में पैदा किया जाता है।
Letter N of Trilingual Dictionary of Geography for Schools ends here. Read by Neeraj Yadav and Sumbul Shakil.
You were just listening to this presentation. Project Coordination Rajesh Nimesh. Subject Coordination Professor Savita Sinha. Project Advice Dr. Bharti Kaushik. Technical Coordination Batilang Lyngdoh. Framework Advice Ajit Horo. Assistance in Production Kusum Lata. Produced and directed by Vandana Arimardan. And this presentation is brought to you by CIET NCERT, New Delhi, India.